हेलो फ्रेंड, मैं हूं राकेश और एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका आपके ही चैनल में, आपका APNA ELECTRICIAN। आज का ये हमारा वीडियो है, आपने थंबनेल में देखा रहेगा कि आज हम बात करने वाले हैं चार स्विच और उसके चार सॉकेट। ये चार स्विच चार सॉकेट की वायरिंग हम कैसे करेंगे। तो वायरिंग करना काफ़ी आसान है, वीडियो में लास्ट तक बने रहे। एक स्विच सॉकेट हो या दो स्विच सॉकेट हो, तीन स्विच सॉकेट हो, वायरिंग करना बिल्कुल नॉर्मल रहता है। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि चार स्विच चार सॉकेट की हम कनेक्शन किस तरह से करेंगे। सबसे पहले हम ले लेते हैं ये चार सॉकेट, एक दो तीन चार, और ये हो गए उसके चार स्विच, एक दो तीन चार। अब हमें क्या किस तरह की वायरिंग करनी है कि ये स्विच से ये सॉकेट चलेगा, ये स्विच से ये सॉकेट चलेगा, ये स्विच से ये सॉकेट और ये स्विच से ये सॉकेट चलेगा। तो इस तरह की हमें वायरिंग करनी है। चलिए अब इसकी करते हैं वायरिंग स्टार्ट। आप ये देख सकते हो सॉकेट में हमारी तीन पिन है और स्विच में हमारी दो पिन है। सॉकेट के ऊपर वाली पिन में अर्थिंग कनेक्ट करते हैं और यहाँ पे न्यूट्रल में हम न्यूट्रल कनेक्ट करेंगे एक साइड और एक साइड हम फेस कनेक्ट करेंगे। चलिए अब हम वायरिंग स्टार्ट करते हैं। तो ये आप देख सकते हैं चार सॉकेट है हमारा। तो हम क्या करेंगे, सारे सॉकेट के ऊपर वाले पिन को, जैसा ये हमने एक नंबर सॉकेट से ये वायर लिया, ग्रीन कलर का वायर लिया, अर्थिंग में ज़्यादातर ग्रीन वायर यूज़ होती है। तो ये दो नंबर सॉकेट में डाल दिया हमने, यहाँ से वायर उठाया, ये तीन नंबर सॉकेट में डाल दिया, यहाँ से वायर उठाया और ये चार नंबर सॉकेट में डाल दिया और यहाँ से हमने निकाल दिया मेन, जो जाके अर्थिंग में कनेक्ट होती है। इतनी हो गई। सेम इसी तरह से हमें न्यूट्रल की भी वायरिंग करनी है। सॉकेट में आप देख सकते हो इस जगह पे यहाँ पे एन लिखा हुआ है और हर एक सॉकेट में ये एन लिखा रहता है, मतलब ये हमारे यहाँ पे न्यूट्रल की वायरिंग होगी। तो हम क्या करेंगे, एक नंबर सॉकेट से ये ब्लैक वायर लिया हमने, इस सॉकेट के न्यूट्रल में कनेक्ट कर दिया। सेम इसी तरह से ये दो नंबर से हमने लिया, ये तीन नंबर सॉकेट में हमने कनेक्ट कर दिया। तीन नंबर से हमने लिया, ये यहाँ पे चार नंबर सॉकेट में कनेक्ट कर दिया और यहाँ से हमने निकाल दिया मेन वायर। ये हो गई हमारी न्यूट्रल की। फेस वायर में हमें ज़रा ध्यान देना है। फेस वायर हमें सॉकेट में इस तरह से लूप नहीं करना है। फेस वायर हमें क्या करना है, स्विच में देख सकते हो आप दो टर्मिनल दिए हुए हैं। तो पहले स्विच से हमने नीचे से यहाँ से एक वायर लिया, ये जाके हम दूसरे स्विच में कनेक्ट करेंगे नीचे, फिर यहीं से ये वायर उठाएंगे, ये हम लेंगे तीसरे स्विच में कनेक्ट करेंगे। तीसरे स्विच में कनेक्ट किया, यहाँ से लिया हमने, ये चौथे स्विच में कनेक्ट कर दिया और इस जगह से हम मेन वायर लेके आएंगे और ये हो गई हमारी फेस की सप्लाई कनेक्ट हो गई। अब हम स्विच ऑन करेंगे तो सॉकेट को सप्लाई चाहिए। तो अब हमें क्या करना है, एक नंबर स्विच के ऊपर से यहाँ से वायर उठाएंगे और इस सॉकेट में यहाँ पे सॉकेट के जगह पे एक ही पिन खाली है, यहाँ पे हमने कनेक्ट कर दिया।
स्विच ऑन किया, हमारा ये सॉकेट चालू। वैसे ही हमें अब दूसरे स्विच के जगह, स्विच से यहाँ से वायर लेना है और इस सॉकेट के यहाँ पे कनेक्ट कर देना है। ये बटन ऑन करते ही हमारा दूसरा सॉकेट भी कंप्लीट हो गया। फिर तीसरे स्विच के ऊपर से हम यहाँ से वायर लेंगे और यहाँ पे हम ये सॉकेट में कनेक्ट कर देंगे, तो ये हमारा तीसरा सॉकेट भी चालू हो गया। सेम इसी तरह से हम चौथे स्विच के ऊपर से भी ये वायर लेंगे और सॉकेट में इस जगह पे कनेक्ट कर देंगे। ये वायरिंग में हमारी इस स्विच से ये सॉकेट, इस स्विच से ये सॉकेट, इस स्विच से ये सॉकेट और इस स्विच से ये सॉकेट चालू हो गई। वायरिंग हो गई हमारी कंप्लीट। और भी अगर इस तरह के कितने स्विच, कितने सॉकेट या किसी भी तरह की वायरिंग की अगर आपको जानकारी चाहिए तो प्लीज़ आप हमें कमेंट करें, मैं उसका वीडियो बना के आपको जल्द से जल्द दे दूंगा। हमारे इस वीडियो को पूरा देखने के लिए thank you. Channel पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह के इलेक्ट्रिक से रिलेटेड नए नए वीडियो हमारे चैनल पर मिलती रहती है।